आज एक औरम प्रिवियस पेपर देखेंगे और ये जेई के लिए है राइपूर डिविजन के लिए मेकानिकल डिपार्टमेंट आफ राइपूर डिविजन मैट्रिक्स लेवल 6 अगेंस 25% डीपीक्यू है और ये जो एक्जाम हुआ था ये 16-6-2024 को हुआ था 100 मार्क्स का ता डुरेशन दो घंटे का था ये ओर समय बारत से दो का था इसके इंस्ट्रक्शन दिये हुए हैं तो हमें इंस्ट्रक्शन नहीं देखने हैं हम सीधा चलेंगे अपने सवाल पे और उनके उाप्शंस देखेंगे कि कौन-पौन से सवाल के कौन-कौन से開어 और ना को मातरित अव전chutz अगला सवाल सवाल नम्बर दो जय वे रवे चाहिए को एक बार में अधिक्टम ओश्त वेतन अवकास कितने दिनों का स्विकृत किया जाता है यहां पर लीप की बात हो धीए कि एक बार में एक rail employee को कितने दिन की LAP स्विक्रित की जा सकती है तो इसका आंसर होगा D, यहां पे C, 180 दिन अगला सवाल, सवाल लंबर तीन यात्रा भंग करने की अनुमती नहीं है यदी, अस्थरांतर पास हैं ट्रांसफर पास, स्कूल पास, सेटेल्मेंट पास और पोस्ट सेवानिर्ट पास इन में से कौन से इसी पास है जिसमें हमें जो break journey करते हैं उसकी permission नहीं है तो देखिए सबसे पहले मैं आपको बता दू जो break journey होता है अगर आप 500 किलोमेटर से कम की यात्रा करते हैं तो आपको break journey नहीं मिलता है और 500 किलोमेटर से ज़ादा और 1000 किलोमेटर से कम आप अगर यात्रा करते हैं तो आपको एक break journey मिलता है और अगर आपकी यात्रा 1000 किलोमेटर से ज़ादा है तो आप उसमें अधिक्तम दो break journey ले सकते हैं तो यहाँ पे इसका right answer हो जाएगा settlement pass जो settlement pass होता है इसमें हमें यात्रा भंग यानि break journey की permission नहीं होती है चलिए अगला सवाल चार अनुशासन एवम अपील प्रक्रिया में major penalty में किस मानकस्तर का form जारी किया जाता है इसका right answer हो जाएगा c sf 5 sf 5 जो है यह major penalty के लिए होता है और जो sf 11 होता है वो minor के लिए होता है तो हमार right answer c होगा sf 5 अगला सवाल डिम निलंबन के लिए किस मानक form का उप्योग किया जाता है तो इसका right answer हो जाएगा c sf 2 देखे डिम निलंबन क्या होता है अगर कोई रेल करमचारी 48 घंटे से अधिक हिरासत में रहे तो इसको डिम निलंबन मान लिया जाता है और इसमें sf 2 चार्शिट दी जाती है अगला सवाल जब किसी रेल करमचारी को निलंबन में रखा जाता है प्रंतु के वर लगुश आसित पत्र जारी किया जाता है तो निलंबन अवधी क्या होती है तो ये होती है राइट आंसर होगा c duty चलिए अगला सवाल सवाल नंबर साथ एक रेल करमचारी को डिम सस्पेंशन में रखा जाता है अगर वो पुलिस सर्रक्षा में रहता है उपर मैंने बता है 48 घंटे से अधिक अगर आप पुलिस सर्रक्षा में अगर कोई भी रेल करम चाहिए रहता है तो वो डिम सस्पेंशन के अंडर में आ जाता है तो इसका राइट आंसर होगा यहाँ पे बी 48 आवर से अधिक अगरा सवाल सवाल नमबर आठ निम्न में से कौन सा D&A रूल के तहट डंड में नहीं आता है निंदा चेताओनी पास बंद करना पी टियो बंद करना तो इसका राइट आंसर होगा C पास बंद करना यह पास बंद करना जो है यह डंड में नहीं आता है अगरा सवाल सवाल नमबर 9 एक्स पार्टी इंक्वाईरी कब किया जाना चाहिए तो राइट आंसर हो जाएगा इसका A को CO उपस्तितना होने पे CO does not appear अगरा सवाल सवाल नमबर 10 ग्रूप C करमचारी 20 वर्स सेवा या उससे अधिक प्रंतू 25 वर्स से कम सेवा से सेवा निर्वित होने पर किस दर्जे से पोस्ट सेवा निर्वित पास का पात्र होगा यानि ग्रूप C करमचारी अगर 20 वर्स की सेवा कम्प्लिट हो जाती है लेकिन 25 वर्स से उसकी सेवा कम रहती है 20 साल से 25 साल के सेवा के बीच में अगर वो सेवा निर्वित हो जाता है तो उसको कौन सा पास कितना पास उसको मिलेगा तो इसका राइट आंसर जाएगा यहां पर बी दो सेट परेनम या इन दो सेट प्रती वर्स उसको पास मिलेगा तो राइट आंसर जाएगा बी अगला इसका बी आफ्टर थ्री मन्त तीन महिने के बाद अगला सवाल सवाल नमबर बादा डी ए आर 1968 के किस नियम रूल के तहट जाच अनिवार नहीं है और इसका राइट आंसर हो जाएगा बी रूल 14-2 यानि नियम 14-2 के अंतरगत यह अनिवार नहीं है जाच अनिवार नहीं है सवाल नमबर 13 सेवा से अनिवार रूप से सेवा निर्वित निसकासन अथो बरखास का डंड लागू निम्न में से कौन कर सकता है नियंतरण अधिकारी, अनुशासनिक प्रदधिकारी, नियुक्ति प्रदधिकारी या फिर कोई ने तो देखे इसका राइट आंसर होगा यहाँ पर C, आपॉंटिंग जो अथोरिटी है नियुक्ति प्रदधिकारी है वही इस डंड को लागू कर सकते है चलिए अगला सवाल, सवाल नंबर हमारा आगे 14, ग्रूप C और D करमचारी को निलंबन के दोरान प्रदधिक किया जाता है तीन सेट पास प्रतिवर्स, दो सेट पास प्रतिवर्स, एक सेट पास प्रतिवर्स या फिर इनमें से कोई ने तो राइट आंसर हो जाएगा इसका C, एक सेट पास प्रतिवर्स, वन सेट पास प्रतिवर्स, या ग्रूप C और D करमचारी को निलंबन के दोरान होता है चलिए अगला सवाल, सवाल नंबर 15, निम्न में से किस ग्रूप में C और डबलू पार्स आता है तो यह सवाल जो है स्टोर से है, यानि कि स्टोर में हमारे C&W का आइटम होते हैं किस में आते हैं, किस ग्रूप में आते हैं और 10 से 19 और 21 से 28 और लास्ट है 30 से 39 तो हमारा राइट अंसर होगा यह पर D 30 से 39 30 से 39 के बीच में हमारा C&W का पार्स आता है वो आता है और 0 से 0 यह स्टीव इंजन के लिए है और यहां पर 10 से 19 की बात की जाए तो यह डीजल लोकों के लिए होता है और 21 से 28 से यह एलेक्टिक लोगों के लिए होता है अब आकि 30 से 49 30 तो 39 यह होता है हमारा C&W के लिए तो यह बैसिकली स्टोर से जुड़ा हुआ हुआ सवाल है अगला सवाल सवाल नंबर 16 पील नंबर 2107-419 में 9 किसको सूचित करता है यानि कोई किसी आइटम का पील नंबर है तो इस पील नंबर में जो 9 नंबर की संख्या है यह क्या बताती है किस चीज को सूचित करती है तो यहाँ पे चार ओप्शन है मेजर हेडिंग सब ग्रूप माइनर ग्रूप और चेक डिजिट तो इसका राइट आंसर होगा यहाँ पे डी चेक डिजिट यह चेक डिजिट को सूचित करता है अगला सवाल सवाल नंबर 17 डेड़ स्टॉक कितने समय में सत्यापन होता है डेड़ स्टॉक कितने समय में उसका सत्यापन किया जाता है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा एक वस एक साल में डेड स्टॉक का सत्यापन किया जाता है अच्छा जो डेड स्टॉक होते हैं जो ऐसे सामान होते हैं जो ऐसे स्टॉक होते हैं जिनका पिछले 24 महीनों में कभी इस्तमाल नहीं किया गया है उनको डेड स्टॉक का जाता है तो डेड स्टॉक का सत्यापन एक साल में ह चलिए अगला सवाल सवाल नंबर 19 चार्ज memorandum का उत्तर CO द्वारा कितने दिनों में दिया जाना चाहिए 15 दिन, 10 दिन, 20 दिन या इनमें से कोई नहीं तो राइट आंसर जाएगा B 10 दिन 10 दिन के अंदर इसका उत्तर दिया जाना चाहिए CO के द्वारा, चार्ज memorandum में अगला सवाल 20, 20 नंबर महिला डिब्बे का परिवहन कोड क्या है और इसका राइट आंसर जाएगा C, Y याई जो लेडिज डब्बा होता है ट्रेन का कोच होता है, उसका जो कोड होता है मेकानिकल कोड वो पूछा जा रहा है और राइट आंसर जाएगा Y अगला सवाल, सवाल नंबर 21, निरेक्षन गाड़ी प्रसासनी का परिवहन कोड क्या होता है तो इसका परिवहन कोड होता है यहाँ पर आ रहे, इसका राइट आंसर जाएगा D जो की रेलवे के बड़े अधिकारी जो होते है हाई लेबल के, टॉप लेबल के जो आफिसर होते उनके चलने के लिए जो एक कोच होता है जिसको की हम सलून भी कहते है उसका ये कोड है और इसको हम कहते है आ रहे अगला सवाल, सवाल नंबर 22 पेंटरी का परिवहन कोड क्या होता है इसका राइट अंसर हो जाएगा यहाँ पर सी WCB, WCB पेंटरी कार का परिवहन कोड होता है चलिए अगला सवाल सवाल नंबर 23 ICF ट्रॉली में किस भाग का उप्योग नहीं किया था है विच पार्ट इस नॉट यूजड इन ICF ट्रॉली यह नीचे जो चार उप्शन दिये गए इसमें वो कौन सी चीज है जिसका इस्तमाल ICF ट्रॉली में नहीं किया जाता है तो डैस्ट पॉर्ट इसका किया जाता है साइट बेदर यह भी होता है शौक अब्जॉर्बर यह भी होता है और ड्रैगलिंग यह नहीं होता है तो राइट आंसर जाएगा ड्रैगलिंग एक ऐसा पार्ट है जो ICF ट्रॉली में इस्तमाल नहीं किया जाता है सवाल नमबर 24 ICF कोच का मानक पैकिंग पीस क्या है बफर राइट कम जादा करने के लिए जो पैकिंग पीस जाली जाती है अगर वील छोटा है बफर राइट कम हो गया तो बफर राइट को बढ़ाने के लिए पैकिंग पीस जाली जाती है तो उसके बारे पुछा जा रहा है कि उसका जो मानक पैकिंग पीस होता है वो कौन कौन से size का होता है तो इसका right answer हो जाएगा है यहाँ पर C ठीक है, right answer C हो जाएगा 13 mm, 26 mm, 38 mm और 48 mm यह मानक packing piece है ICF coach का अगला सवाल, सवाल number 25 ICF के अंतिम भाग पर पीली पटिया दरसाती है yellow strips on the end body of ICF indicators ICF coach के पीछे अगर पीली पटिया है तो वो किस चीज को दरसाती है तो वो दरसाती है, इसका right answer हो जाएगा A, anti-telescopic, यानि कि वो coach anti-telescopic है अब anti-telescopic का मतलब यह हो गया जो कि दरवाजे के सामने का जो हिस्सा होता है या जो bathroom के एडिया है उसको ऐसा बनाये गया है कि अगर कभी कोई accident हो तो वो हिस्सा पहले दब जाए तूड जाए और जटके का impact अंदर passenger के तरफ ना जाए जो passenger compartment है वहाँ पे impact ना पड़े और सारा जो accident का जोर है बस वही दह जाए और वही coach दब जाए या पिचक जाए जो simple बासा हम बोले तो anti telescopic ये चीज़ बनाई जाती इसलिए चलिए अगला सवाल सवाल number 26 UST पर इक्षण से क्या पता लगाए जाता है what defect is detecting in UST test UST test क्यों किया जाता है या फिर UST test अगर किया जाता है तो किस चीज़ का पता लगाने के लिए किया जाता है तो यहाँ पर 3-4 option है internal crack, external crack, air flow crack या फिर none of these तो right answer हो जाएगा इसका A internal crack internal crack देखने के लिए UST test किया जाता है सवाल number 27 कोचिंग स्टॉक में उप्योग किया जाने वाले hydraulic shock absorber के रख रखाओ और मरमत परक्रिया के लिए किस RDSO tank ने की pamphlet का उप्योग किया जाता है और इसका right answer हो जाएगा C यहाँ पर C6803 pamphlet का इस्तमाल किया जाता है RDSO के बहुत सारे pamphlet है और pamphlet से जुड़े बहुत सारे question आते हैं और इनको याद करना बड़ा मुश्चिन है मुझे तो ही लगता है इन pamphlet को याद करना बहुत मुश्किल है क्योंकि यह हजारों के संक्या pamphlet है कितने को आदमी याद रखेगा ऐसे सवाल आते हैं तो बड़ा मुश्किल होता है चले अगरा सवाल सवाल number 28 यात्री डिब्बो पर एयर ब्रेक उपकरन के निरिक्षण रख रखाओ के निजदेश के लिए किस RDSO तकनीकी pamphlet का उप्यूग किया जाता है देखे ये भी pamphlet से जड़ा ही सवाल है और इसका भी राइट आंसर हो जाएगा यहाँ पर C-C-8805 C-8805 pamphlet का इस्तमाल किया जाता है यात्री डिब्बो पर एयर ब्रेक उपकरन के निरिक्षण और रखाओ के निजदेश के लिए चलिए अगला सवाल देखते है सवाल number 29 AC, ICF, RCF coach में कितनी अपात कालिन खिरकिया होती है How many emergency windows provided in AC, ICF, RCF coaches AC, RCF, RCF coach की बात होती है तो इसका right answer हो जाएगा C यानि कि 4 4 emergency window का इस्तमाल किया जाता है AC, ICF, RCF coach में चलिए अगला सवाल सवाल number 30 Coach के अनुसूची A परिक्षण का अंतराल क्या है यानि कि यहाँ पर A examination का schedule A examination का interval पूछा जा रहा है कितने दिनों में A examination होता है schedule A examination होता है right answer हो जाएगा A 1 month plus minus 3 days यानि एक महिना plus minus 3 दिन अगला सवाल सवाल number 31 Coach के अनुसूची B परिक्षण का अंतराल क्या होता है and schedule B जो होता है examination उसका अंतराल उसका interval क्या होता है और इसका right answer हो जाएगा C 3 month plus minus 7 days और जो schedule B होता है वो 3 month यानि 3 महिना plus minus 7 दिन पर होता है तो ये बहुत important है बहुत जगह ये सवाल आता है मैंने देखा है जो schedule है A schedule और B schedule ये कब कब होता है चलिए सवाल number 32 manipulator का उप्योग क्या है what is the purpose of manipulator तो इसका जो उप्योग है manipulator का for down head welding down hand welding नीचे हाथ welding के लिए इसका उप्योग किया जाता है manipulator वो machine होती है जो wagon को पूरी तरह से पलट देती है जो नीचे का हिस्सा है वो side में आ जाएगा या फिर उपर की तरफ चला जाएगा ताकि welding करने में आसानी हो या तो ये wagon के लिए होता है या फिर ये बोगी के लिए भी होता है अगर बोगी के निचले पार्ट में कोई welding करना है और नीचे से welder नहीं कर पा रहा है तो manipulator पे उस बोगी को पलट दिया जाता है और नीचे का हिस्सा उपर आ जाता है और फिर आराम से welder उसको welding कर लेता है ठीक किसी प्रकार वैगन के लिए भी होता है manipulator बड़ा manipulator होता है जो वैगन को पलट देता है और वैगन के नीचे का हिस्सा उपर आ जाता है या फिर सामने आ जाता है और फिर उसमें welder आराम से उसकी welding कर लेता है इसलिए इसका right answer हो जाएगा B for down hand welding चलिए अगला सवाल सवाल number 33 रेल अस्तर से buffer के केंदर तक न्यून्तम अनुवे buffer height क्या होती है या जो buffer height न्यून्तम minimum buffer height पुछा जा रहा है rail अस्तर से rail label से buffer या CVC के जो केंदर तक जो minimum buffer height क्या होती है तो एक यहाँ पर चार option दिया गया है 1105 mm, 1145, 1115 और 1030, तो right answer होगा 1030 mm, लेकिन यहाँ पर minimum जो दिया गया है यह load में दिया गया रहता है कि load में minimum buffer height कितनी होती है, तो ज़्यादा अच्छ होता है 1030 mm, देखे, maximum जो buffer height होती है 1105 होती है, empty में खाली गाड़ी में maximum buffer height 1105 होती है, और खाली गाड़ी में minimum buffer height 1090 होता है यानि एक तरह से यह कह लिए, जो standard buffer height होती है, 1090 से 1105 mm के बीच में होती है तो वो खाली में होता है और जब गाड़ी load होती है, तो minimum 1030 mm होती है, इससे नीचे नहीं होना चाहिए, 1030 से नीचे नहीं होना चाहिए, लोड के इस्तितिम में चलिए अगला सवाल, सवाल नमबर 34, हेड स्टॉक से नियुनतम अनुमे बफर पोजेक्शन क्या है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा यहां पर D, 584 mm, इसका राइट आंसर हो जाएगा, अगला सवाल सवाल नमबर 35, आईसी एफ कोच में ट्रॉली पर बॉडी का भार कैसे अस्थनांत्रित किया जाता है यानि आईसी एफ कोच में ट्रॉली पर बॉडी का जो भार आता है, किस तरह से आता है तो इसका राइट आंसर जाएगा, C, साइट बैर, साइट बैर से सादा बॉडी का भार बॉडी के उपर आता है आईसी एफ के अंदर, अगर गुड्स की बात करें तो गुड्स में जो बॉडी का भार आता है बॉडी पे, वो सीटा सेंटर पिवोट से आता है साइट बैर से नहीं आता है जबकि ICF coach में side better से आता है अगला सवाल सवाल नमबर 36 LW LH boggy using LW LH boggy का उप्योग निम्न में से किसमे किया जाता है तो इसका right answer हो जाएगा यहाँ पे C box and S में इसका इसका इस्तमाल क्या जाता है चलिए अगला सवाल सवाल नमबर 37 एक ही वीजी कोच पर चार वहिया ट्राली के लिए वील ट्रेट व्यास में अनुमय भिन्नता कितनी होती है टायर टर्निंग के समय और इसका right answer हो जाएगा यहाँ पे D 13 mm अब देखें यहाँ पे एक ही बीजी बीजी कोच की बात हो रही है एक ही बीजी कोच पर चार वीजी के लिए वील ट्रेट व्यास में अनुमय भिन्नता कितनी होती है तो यह पूरे कोच में हो रहा है तो पूरे कोच में 13 mm होता है अगर एक बौगई में बात करें तो एक बौगई में 5 M होता है और एक Excel पर बात करें तो 0.5 M होता है एक चक्के में ठीक है तो अगिला सवाल सवाल नंबर 38 वाक्सेंट अन वैगन काエकसल लोड कितना होता है राइट आंसर अगर दी 25 टर्न होता है वॉकसंड वैगन का एक्सेल लोड चलिए अगला सवाल सवाल नमबर हमारा 39 फुल सर्विस अप्लिकेशन के दोरान ब्रेक पाइप प्रेशर ड्रॉप करते हैं कितना ब्रेक पाइप प्रेशर ड्रॉप करते हैं जब हम फुल ब्रेक अप्लिकेशन करते हैं तो राइट आंसर होगा D 1.5 kg per cm2 का प्रेशर ड्रॉप करते हैं फुल सर्विस अप्लिकेशन के लिए अगला सवाल सवाल नंबर 40 ट्विन पाइप सिस्टम में AR प्रेशर कितना होना चाहिए ट्विन पाइप सिस्टम में AR का प्रेशर राइट आंसर हो जाएगा इसका B 6 kg per cm2 क्योंकि ट्विन पाइप है और ट्विन पाइप में AR है वो FP से चार्ज होता है और FP का प्रेशर 6 kg होता है इसलिए AR का प्रेशर 6 kg होना चाहिए जब कि अगर हम SINGLE PIVE की बात करें तो SINGLE PIVE में F-P नहीं होता है सिर B P होता है और B P का प्रेशर 5 kg per cm2 होता है तो इसलिए SINGLE PIVE में AR का प्रेशर 5 kg per cm2 होता है जब कि TWIN PIVE में AR का प्रेशर 6 kg per cm2 होता है अगला सवाल सावाल नंबर 41 A dimension किसके किसके बीच मापा जाता है measured A dimension between किसके किसके बीच मापा जाता है तो इसका right answer रहेगा यहाँ पर D control rod head and barrel face control rod head and barrel face के बीच में A dimension मापा जाता है अगला सवाल 42 WRA के लिए आवश्यक नियुनतम वायुदाब कितनी होती है minimum air pressure required for WRA is right answer रहेगा A 0.35 kg per cm2 अगला सवाल 43 LHB coach का riding index क्या होता है right answer रहेगा C 2.75 जो riding index का index है यह कितना comfort है उसके लिए यह index होता है यानि coach में जो ज़दनी की जाती है तो कितनी comfortable है उसको बताने के लिए riding index का इस्तमाल क्या है तो LHB coach का riding index है 2.75 है चलिए अगला सवाल सवाल नंबर 44 LHB coach का D1 schedule कारिकरम कितने समय बात किया जाता है और इसका right answer होगा C every trip जो D1 होता है every trip पे होता है हर trip पे जब भी गाड़ी चल के आती है D1 schedule किया जाता है चलिए अगला सवाल नंबर 45 LHB coach का SS1 अनुरक्षन कारिकरम कितने समय बात किया जाता है इसका right answer होगा B 1.5 यर डेड़ साल में SS1 किया जाता है चलिए अगला सवाल सवाल नंबर 46 BG boogie bagun पर एक ही XL पर चार पहिया ट्रॉली के लिए नए wheel trade ब्यास में अनुमय भिन्दता कितनी होती है तो right answer हो जाएगा इसका B 0.5 उपर मैंने बताया था यानि कि एक ही कोच के एक ट्रॉली के पहिये के चार पहिया ट्रॉली के लिए देखें BG boogie bagun में एक ही XL पर यानि एक XL पर जो दोनों डिस्क होते है उनके बीच में जो size का अंतर है वो कितना होता है यहाँ पर अगर मैं आपको दिखा हूँ यह हमारा XL हो गया और यह हमारा दो डिस्क हो गया तो इन दोनों डिस्क के size में कितना फर्क हो सकता है maximum तो 0.5 mm का फर्क हो सकता है इससे जादा नहीं हो सकता है 13 mm से जादा का नहीं होना चाहिए तो इस चीज़ का ध्यान रखिएगा चलिए अगला सवाल सवाल नंबर 47 वीजी बोगी बैगन पर एक ही वैगन में पहिया बदलते समय चार पहिया ट्रॉली के लिए वील ट्रेट ब्यास में अनुमय भिनता कितनी होने चाहिए तो यह हो गया 25 mm यहां पे थोड़ा सा फर्क हो जाता है वैगन और कोच में वैगन में यह 25 mm हो गया जबकि यह कोचिंग गारी में यह 13 mm होता है वैगन में जबकि यह 25 mm हो जाता है एक वैगन के अंदर चलिए अगला सवाल, सफ़ाल नंबर फॉर्टि एट दुर्गटना नियमावली मेरे ट्रेन पार्टिंग किस में आता है, in accident manual train पार्टिंग इसने अंडर किस में आता है, तो यह आता है, स्वाल नंबर फॉर्टि नाइन, non निर्मित, बेल सी कंटेनर वैगन का प्रथम पियो सवाल नंबर 50, C-Class Odyssey कब मूव किया जाता है? और इसका राइट आंसर रहेगा A, Daylight, यानि कि Daylight के अंदर C-Class Odyssey मूव किया जाता है और जो ये Odyssey होते हैं, ये 25 के MpH की स्पीड पे रहते हैं और ये स्कॉर्टिंग में चलते हैं, और ये CRS से परमिशन होने के बाद ही ये चलते तो आज ये 50 सवाल ले लिए और कल हम 50 सवाल और लेंगे इसलिए अगर आप इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो करके बेल आइकन बटन दबा दिजेगा ताकि ऐसे important वीडियो आपको मिल सके और ये आपको जानकारी कैसे लेगी comment करके ज़रूर बताएगा अगला व कंप्लेट हो जाएगा question paper वीडियो देखने के लिए धन्यवाद